अविनाश क्लासरूम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Avinash Mishra. आज के इस वीडियो में हम लोग यमक अलंकार के बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे। यमक अलंकार जो है वो है शब्द अलंकार। बहुत सारे बच्चे यमक अलंकार और श्लेष अलंकार में बहुत कंफ्यूज रहते हैं। अगर आप इसकी परिभाषा अच्छे से समझ लोगे तो आपका जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगा। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले हम यमक अलंकार का परिभाषा देखेंगे। ध्यान दो, जब काव्य में एक ही शब्द की आवृत्ति हो, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, काव्य यानी कविता में एक ही शब्द की आवृत्ति हो। आवृत्ति का मतलब क्या होता है? रिपीटेशन, यानी जब किसी लाइन में या किसी काव्य में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए और हर बार उस शब्द का अर्थ जो है वो अलग अलग हो, तो वहां पे यमक अलंकार होता है। जब किसी पंक्ति में या काव्य में एक शब्द की आवृत्ति हो, यानी कि एक शब्द दो या दो से अधिक बार आए और हर बार उस शब्द का अर्थ अलग अलग निकले, तो यहाँ पे यमक अलंकार होता है। आप यहाँ पे उदाहरण देखो, एकदम अच्छे से समझ जाओगे। तो पहला उदाहरण है, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाए, यहीं खाए बौराए नर वहीं पाए बौराए। तो इस लाइन में या इस पंक्ति में आप देख सकते हैं, एक बार यहाँ पे कनक आया है और यहाँ पे एक बार कनक आया है, यानी कि इस लाइन में कनक शब्द जो है वो दो बार आया है और इन दोनों शब्द का जो अर्थ है वो अलग अलग है। कैसे? पहले कनक का अर्थ होता है धतूरा और दूसरे कनक का अर्थ होता है सोना। सोना यानी कि गोल्ड पहनने वाला। तो पहले कनक का अर्थ क्या है? धतूरा है, और दूसरे कनक का अर्थ क्या है? सोना यानी कि गोल्ड। तो यहां पे बताया जा रहा है कनक कनक ते सौ गुनी, यानी इस कनक से दूसरे कनक का जो नशा है, मादकता का मतलब क्या है? नशा अधिक है, यानी धतूरा से ज्यादा नशा जो है वो सोने में होता है, यानी गोल्ड में होता है। यही खाए बौराए नर, अगर आप धतूरा खा लोगे तो आप क्या हो जाओगे? बौरा जाओगे, यानी पागल हो जाओगे। और ये सोना यानी गोल्ड, यही पाए बौराए, यानी कि अगर आपको सोना मिल जाए तो भी क्या हो जाएगा? इंसान पागल हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कनक कनक दो बार आया है, लेकिन दोनों शब्द का अर्थ जो है वो अलग अलग है। तो जब काव्य में कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आए और हर बार उस शब्द का अर्थ अलग अलग हो, तो वहां पे क्या रहेगा? यमक अलंकार रहेगा। दूसरा उदाहरण देखो, लिखा है तीन बेर खाती है सो तीन बेर खाती है। तो यहां पे देख रहे हो बेर और बेर, तो ये शब्द क्या हुआ है, दो बार आया है। तीन बेर खाती है, बेर मतलब वो फल होता है खाने वाला, तो क्या करती है, तीन बेर खाती है। तीन बेर मतलब तीन बेर खाती है, जो फ्रूट होता है खाने वाला फल, वो तीन बेर खाती है। और कितनी टाइम, तीन बेर मतलब यहाँ पे टाइम होता है, समय, तीन बार खाती है। समझ में आ गया? तो यहाँ पे बेर जो शब्द है एक ही है, लेकिन इसका अर्थ जो है अलग अलग है, इसीलिए कौन सा अलंकार है, यमक अलंकार है। तीसरा उदाहरण देखो, लिखा है सजना है मुझे सजना के लिए। तो यहाँ पे देख रहे हो सजना और सजना, ये शब्द दो बार आया है, लेकिन इस शब्द का अर्थ अलग अलग है। कैसे, ध्यान दो, सजना है, सजना है मतलब मुझे तैयार होना है, श्रृंगार करना है। इस सजना का अर्थ है तैयार होना या श्रृंगार करना, यानी सजना है मुझे यानी तैयार होना है मुझे, किसके लिए, सजना के लिए। इस सजना का मतलब क्या होता है, प्रियतम, किसी प्रेमी के लिए मुझे क्या करना है, तैयार होना है। तो यहां पे देख रहे हो सजना और सजना दो बार आया है, लेकिन दोनों बार इस शब्द का अर्थ अलग अलग है। तो यमक अलंकार क्या होता है, जब किसी काव्य में कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आए और हर बार उस शब्द का अर्थ अलग अलग हो, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे यमक अलंकार होता है। मुझे यकीन है कि आपको यमक अलंकार अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। अगर आप हिंदी व्याकरण को गहराई से सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आने वाले समय में आपको हिंदी व्याकरण का वीडियो मिलता रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।